हेलो एब्रीबन, कॉम्टिशन क्रेज यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है, आज हम जन्वरी मन्त के जो इंपोर्टेंट बैंकिंग अविर्नेस हैं, यानि जन्वरी 2020 के जो इंपोर्टेंट बैंकिंग अविर्नेस हैं, वह हम आपके साथ डिस्कॉस करेंगे, तो मु यानि RBI गवर्णर श्री सक्तिकान दास, यानि RBI गवर्णर श्री सक्तिकान दास ने एक एप लॉंच किया है, जो विज्वली इंपाइट पिपल है, यानि जो लोग देखने सकते, उनकी लिए वह करंसी नोट की डिनोमिनेशन को अइडेंटिफाई करेगा, तो उस एप क नाम क्या है, उस एप का नाम है Money App, यानि Mobile Edit Note Identifier, यह इसकी फुल फॉर्म होती है, तो RBI गवर्णर ने इसको लॉंच किया है, अब इस एप की कुछ फीचर्स की बात करें, यह जो एप है, इसको अपने मुवाइल में डाउनलोड करने के बाद, मुवाइल के फॉन कैमरा से आप Note को स्कैन करके उसकी Denomination को identify कर सकते हो, और इसको एक इसमें सबसे बड़ी interesting चीज यह है, कि आप इसको offline mode में भी अपने मुवाइल के कैमरा से स्कैन करके Note की Denomination को identify कर सकते हो, और इसमें आपको Hindi और English दो language में audio output मिलेगा, लेकिन हम बात करें, इस एप की तो यह किसी भी Note के असली या नकली होने की पहचान या उसकी authentication नहीं बताता है, तो ध्यान रखिएगा, यह money app है, इसकी full form है, mobile added note identifier, इसको स्री सक्तिका अंदास ने इसको launch किया है, जो RBA Governor है, अब हम बात करते हैं, RBA के, तो RBA का establishment हुआ था, एक अपने 1935 को, under RBA Act 1934, इसके चार डिप्ट गवर्नर है, NS Viswanathan, BP Kanangu, Mahis Kumar Jain, और Michael Batra, इसका 1935 में, जो इसका headquarter था, Kolkata, और 1937 से, इसका जो headquarter है, यह मुंबई में है, अगला question है, which of the following bank that has signed a co-landing partnership agreement with GM Financial Home Loan Limited to provide retail loan to home buyers, यानि कि, कि इस bank ने, GM Financial Home Loan Limited के साथ, एक co-landing partnership agreement किया है, जो अपने home buyers को, retail loan provide करेगा, तो यह किया है, बैंक और बडुद्रा, बैंक और बडुद्रा ने, GM Financial Home Loan Limited के साथ, एक co-landing partnership agreement किया है, जिसमें, वह अपने home buyers को, loan provide करेगा, अब हम बात करते हैं, बैंक और बडुद्रा की, बैंक और बडुद्रा का जो foundation हुआ था, वो 20 जुलाई 1908 में हुआ था, इसका headquarter है, बडुद्रा गुजरात, इसके non executive chairman है, हस्मुक अधिया, और इसकी tagline है, इंडिया इंटरनेशनल बैंक, अगला question है, which payment bank has signed an MOU with CSE e-governance service India limited for selling fast tech, यानि किस payment bank ने CSE यानि common service center e-governance service के साथ, एक MOU sign किया है, जो fast tech को sale करेगा, तो ये किया है, PTM payment bank limited के साथ, यानि कि PTM payment bank limited के साथ, CSE e-governance service ने एक MOU, यानि memorandum of understanding sign किया है, जिसमें वह fast tech को sale करेगा, अब बात करते हैं, PTM payment bank की, तो ये एक mobile based bank है, जो आपके digital transition को कराती है, और ये zero balance पे आपके account open करती है, ओके, और इसका जो, इसकी जो chairman है, बिजय सेखर सर्मा और Chief Executive Officer और Managing Director है, सतीज कुमार गुपता, सतीज कुमार गुपता, PTM का जो headquarter है, NOIDA है, NOIDA UP. अगला question है, what is the interest date of सुकन्या सम्रिधी account for the fourth quarter of the financial year, 1920, starting from January 120, March 31, 2020? यानि सुकन्या सम्रिधी योजना या जो account है, उसमें कितनी interest rate है, financial year 19-20 के चौथे quarter में, जो 1 जन्वरी 2020 से 31 मार्च 2020 तक है, तो इसके लिए जो interest rate है, यह है 8.4%, यानि सुकन्या सम्रिधी account की financial year 2019 के fourth quarter में, जो interest rate है, वो 8.4% है, अब हम कुछ और जो saving scheme की annual interest rate है, उसको उसके बारे में जानते हैं, तो देखो, एक है PPF, यानि Public Provident Fund, यह 7.9% है, National Savings Certificate, जो NSC होती है, यह 7.9%, किसान विकास पत्र KBP, यह 7.6%, और इसका maturity period है, 113 महिने में इसकी maturity हो जाती है, सुकन्या सम्रिधी यूजना, इसमें 8.4% है, और जो senior citizen की five year की scheme है saving की, उसमें आपको, यानि जो FD है, उसमें 8.6% मिलता है, saving deposits में 4%, और जो term deposit जो एक साल से 5 साल की maturity होती है, उसमें आपको 6.9% से 7.7% का interest rate मिलता है, और जो recurring deposit होते हैं 5 साल के लिए, उसमें 7.2% आपको interest rate मिलता है, यह जो interest rate है, यह 4th quarter financial year 1920 के लिए हैं, नेक्स्ट कोशन है, which bank has appointed as सुन्दर as interim managing director and chief executive officer, यानि एस सुन्दर को as a interim managing director and chief executive officer, अपोइंट किया है, किस bank के लिए, तो इनको अपोइंट किया गया है, लक्ष्मी ब्लास bank, यानि एस सुन्दर को लक्ष्मी ब्लास bank में as a interim managing director और chief executive officer, अपोइंट किया गया है, अब हम बा था 1926 में यानि 1926 में इसको फाउंड किया गया था इसका हेड़कॉर्टर है चिन्नी तमिलनाडू अगला कोशन है नेम दा फर्म डेट रिसीव एक्कुजिशन एक्कुजिशन एक्रूवल और 51.2 परसेंट इस्टेक इन अपोलो मुनिक हेल्थ इंसुरेंस कंपनी यानि अप 59.2 परसेंट इस्टेक है वो किस फर्म ने एक्कुायर कर लिया है तो यह किया है SDFC एग्रो ने SDFC एग्रो ने अपोलो मुनिक हेल्थ इंसुरेंस कंपनी का जो 51.2 परसेंट है जो इस्टेक है उसको एक्कुायर किया है अब हम बात करते हैं SDFC की तो SDFC की फुल फॉर्म होती है Housing Development Finance Company इसके CEO है आदेते पूरी इसका Headquarter है मुंबई अब बात करें हम Apollo Munich Health Insurance Company की इसके CEO है Anthony Jacob इसका Headquarter है Groupram तो ध्यान रखेगा जो SDFC Agro है उसने Apollo Munich Health Insurance Company के 51.2% stake को acquire किया है अगला question है Why how much percent the foreign direct investment in India rose in the first half of financial year 2020 as per the Department of Promotion of Industry and Internal Trade यानि Department of Promotion of Industry and Internal Trade के अनुसार भारत में financial यानि जो fiscal year है उसके पहले first half में जो foreign direct investment है उसमें कितनी percent की बढ़ोतरी हुई तो यह हुआ है 15% यानि 15% की इसमें increment आई अब बात करते हैं FDI की दोगो FDI क्या होता है जब कोई बिदेशी company या कोई बिदेशी investors इंडिया में आके एक long term perspective से investment करता है जिससे की जो यहां industry है उनको उसमें बढ़ावा मिलता है और जो employment opportunity है वो increase होती है कह सकते हैं कि वो capital market में invest करता है तो उसको हम foreign direct investment कहते हैं तो यह काफी helpful होता है इंडिया की economy के लिए तो इसमें जो foreign direct investment है इसमें 15% की बढ़ोत्री की गई अब बात करें कि इंडिया के लिए जो सबसे ज़्यादा FDI source country कौन सा है तो यह है Singapore Singapore से सबसे ज़्यादा FDI इंडिया में आती है अगला question है to which country export import bank has given a dollar 75 million यानि over 500 crore line of credit for financing 75 megawatt photovolatic solar park Exim bank ने 75 million dollar का यानि करीब 500 crore का एक line of credit दिया है जिसमें वह 75 megawatt का photovolatic solar park को establish करेगा तो यह किस country को दिया है तो यह दिया है क्यूबा यानि export import bank ने यानि Exim bank ने 75 million dollar का एक line of credit दिया है क्यूबा को जो finance करेगा 75 megawatt photovolatic solar park के लिए अब हम बात करते हैं Exim bank की तो इसका foundation हुआ था एक जन्वरी 1982 में हैड़कॉर्टर है इसका मुंबई मालास्टरा और managing director है David Raskunha अब हम बात करें क्यूबा क्यूबा एक country है इसकी capital है हवाना currency है Pisho और इसके president है Migul Diaz Canal मिगul Diaz Canal और इसके prime minister है Manuel Mero Cruz यह recently अभी appointment हुए है तो इनको याद रखेगा क्यूबा के prime minister है Manuel Mero Cruz अगला question है PNV MetLife India Insurance Company य यानी PNV MetLife India Insurance Company ने एक फर्म की साथ partnership किया है जो अपने ग्रहकों को life insurance यानी जीवन भीम प्रॉइट करेगा तो यह किस फर्म ने किया है partnership यह किया है now Papal मेस convin चर्णे म्ने य्लिक्ट्ट आपीन इंदीय तर्डविस अन West पार्टनर्शिप किये है जिसमें वह अपने ग्राहकों को जीवन भीमा प्रोवाइड करेगा, अब हम बात करें रेफिन की, तो रेफिन का ये जो कंपनी है, इसका फॉर्मिशन हुआ था, 16 मार्च 2018 में, इसका हैटकॉर्टर है न्यू डैली, और इसके CEO है समीर अगरवाल, और PNP MetLife India Insurance की बात करें, तो ये 2001 में इसको फाउंडेशन किया गया था, और इसका हैटकॉर्टर मुंबई माराष्ट में है, इसके M.D. CEO है आसीस कुमार स्रीबास्तव, अगला कोईशन है, what is the Foreign Exchange Reserve of India on 27 December 2019 as per the RBI, यानि Reserve Bank of India, Bulletin Weekly Statical Supplement Aspect, यानि RBI का एक डेटा है, जो रिल पता है कि 27 December 2019 को जो Foreign Exchange Reserve है, वो कितना है, तो वो है आपका 457.468 बिलियन डॉलर, यानि भारत के पास 27 December 2019 को RBI के Bulletin Weekly Statical Supplement Aspect के हैं, अनुसार जो Foreign Exchange Reserve है, वो है 457.468 बिलियन डॉलर, याद रखना है, ये डिजिट वो काफी important है, आपके banking exam में ये जो डिजिट से हैं, ये है, इसका जो amount है, ये 457.468 बिलियन, यानि 457.468 बिलियन डॉलर, ओके, नेक्स्ट कुश्चन है, विच्च बेंक है लॉंच्ट अनुसार निव अडेप्शन असिस्टेंट प्रोग्राम, यानि किस बेंक ने एक नया असिस्टेंट प्रोग्राम को लॉंच किया है, जो प किया है, पेपाल इंडिया प्राइविट लिम्टिर ने, यानि पेपाल इंडिया प्राइविट लिम्टिर ने एक निव अडेप्शन असिस्टेंट प्रोग्राम चलाया है, जिसमें पेरेंट्स को एक लाग रुपी तक का फाइनेशल असिस्टेंट प्रोग्राम के अंतर विथ हिंदोस्तान Aeronautics Limited to make aerospace components, यानि किस फर्म ने हिंदोस्तान Aeronautics Limited के साथ एक MOU-sign किया है, जो aerospace components बनाने में help करेगा, तो ये किया है, Vipro 3D, वipro 3D ने HAL के साथ जो aerospace components हैं, उनको बनाने के लिए help करेगा, अब बात करते हैं H.A.L. की यानि हिंदुस्तान Aeronautics Limited की ये फाउंड हुई थी 1940 में इसका पहली नाम था हिंदुस्तान Aeronautics Limited किया गया ओके इसका हैड़क्वार्टर है बैंगलोर करनाटक में इसकी चेर्मेन और मैनेजिंग डिरेक्टर है आर माधवन हम बात करें बिप्रोर 3D की इसका हैड़क्वार्टर है बैंगलोर करनाटक और ये फाउंड हुआ था 2012 में अगला कुश्चन है नेम दा फस्ट अर्वन कोपरेटिव बैंक that received Reserve Bank of India approval to function as a small finance bank RBI ने एक पहली अर्वन कोपरेटिव बैंक को एक license दिया है जो वह अपना function है वो small finance bank की तरह कर सकती है तो ये किस bank को दिया है तो ये दिया है सिवालिक मर्चंटाइल कोपरेटिव बैंक लिम्टेट को सिवालिक मर्चंटाइल कोपरेटिव बैंक लिम्टेट को Reserve Bank of India के माधिम से एक approval दिया है कि वह अपने functions को as a small finance bank की तरह कर सकती है ओके दिखिए ये जो small finance bank का जो approval दिया है ये banking regulation act 1949 के अंतरगत ये approval दिया जाता है ध्यान र cooperative bank है ओके ये established हुआ था 5 सितंबर 1998 में सहारणपुर मतरप्रदेश में और इसको register किया गया था multi-state cooperative society act 2002 के अंतरगत और इसने acquisition किया था जो मतरप्रदेश की धार bank है उसका इसने acquire किया था 2010 में और इसने multi-status bank का status भी प्राप्त किया और इसके chairman है यस्वीर कुमार गुपत अगला question है primary यानि cooperative bank will be kept under supervisory action framework if net non-performing assets exceed how much percent यानि RBI ने एक supervisory action framework को बनाया है जिसमें जो urban cooperative bank है उनको अपना जो non-performing assets है वो कितने percent से exceed नहीं होना चाहिए यदि कितने percent से exceed होता है तो उनके उपर supervisory action framework को लगाया जाएगा तो यह है आपका 6% देखिए हम बात करते हैं जो urban cooperative banks होती है यदि इनका non-performing assets 6% से उपर जाता है तो RBI की माधिम से इनकी जो functioning है उस पर supervisory action framework को लगाया जाएगा तो काफी bank को restrictions जो है लगा दिये जाएंगे और उनको restrictions के अंतरगत अपने जो functions से इनको follow करना पड़ेगा कितना percent से exceed नहीं होना चाहिए 6% से अब हम बात करते है NPA होता क्या है देखिए NPA क्या होता है जब bank किसी भी customer को loan या advance देती है और उसका return 90 days के अंतरगत उसका principle या उसका interest नहीं आता है तो उसको हम as a non-performing assets की रुप में जाते हैं इसका हम एक lecture लेक्टर लेके आएंगे आपके लिए non-performing assets के लिए जो हम पूरा detail में उसको discuss करेंगे लेकिन अभी के लिए आप जानेए कि जो non-performing assets है जब bank अपने customer को loan and advance देता है और उसका return 90 days के अंतरगत उसका interest और principle रिसीब नहीं होता है तो bank उसको as a non-performing assets की रुप में मानते हैं next question है which category of bank are enabled to offer round the clock 24 into 7 trading in the Indian rupees to safeguard their foreign exchange risk from earlier timing of 9 a.m. to 5 p.m. यानि कि किस category के bank को round the clock trading करने का एक enable किया है जिसमें जो Indian rupees है foreign exchange risk से उसको safeguard किया जा सके पहले उसकी timing थी सुबह 9 बजे से 5 बजे तक तो यह किस category के bank है उनको round the clock trading करने की service provide की है तो यह है authorized dealer category 1 bank तो जो category 1 के अंतर जो banks आते हैं उनको यह authority दिया है यानि कि देखो इसका main purpose क्या है इसका main purpose है कि जो Indian rupees है जो foreign exchange का जो risk होता है उससे कैसे safeguard करें तो पहले safeguard करने के लिए सुबह 9 बजे से 5 बजे तक जो Indian rupees है उसकी monitoring किया थी और अब जो है जो कुछ bank जो authorized dealer है उनको round the clock यानि 24 into 7 trading कर सकते हैं और जिससे की Indian rupees का save करने में काफी helpful हो सकता है तो यह काफी important question है ध्यान दखेगा अगला question है which organization has launched a knowledge hub for BFSI banking, financial, service and insurance sector to enhance skill for their employees यानि किस organization ने knowledge hub launch किया है BFSI के लिए यानि banking, financial, service and insurance sector के लिए जिसमें वह अपने employees की skills को enhance करेगा तो यह किया है national stock exchange ने national stock exchange ने एक knowledge hub launch किया है जो banking, financial, service and insurance sector के लिए अपने employees की knowledge को enhance करेगा अब हम बात करते है national stock exchange की national stock exchange का foundation हुआ था 1992 में और इसका जो headquarter है मुंबई तो ध्यान रखिएगा जो NAC ने launch किया है knowledge hub अपने employees की जो skills है उसमें improvement लाने के लिए अगना question है who chair the second edition of the national GST यानि goods and service tax conference of the commissioners of state tax and chief commissioner of central tax that held in New Delhi यानि GST की जो meeting हुई थी उसका second edition हुआ जिसमें conference of commissioner of state और chief commissioner of central tax के उन्होंने meeting की तो उस meeting को किसने chair किया यानि किसने उसको उस meeting के कौन head थे और ये जो meeting है ये दिल्ली में इसको organize किया गया तो इसके head थे अजया भूशन पांडे अजया भूशन पांडे ने जो दूसरा edition हुआ है national GST का GST conference of commissioner of state tax और chief commissioner of central tax तो इसका second edition दिल्ली में आजया जित किया गया इसको जो lead किया था वो अजया भूशन पांडे ने नेक्स्ट है आपका name the organization that has released the first advance estimate of the national income at both consent 2011-12 and current price of financial year 19-20 उस organization का आपको नाम बताना है जिसने पहला advance estimate national income को release किया है जो 2011-12 के अनशा और current price financial year 2019-20 के अनशार तो ये किया है national statical office ने पहले 2011-12 को कोई भी GDP हम निकालते थे तो उसका base year हम 2011-12 मान दे दे तो उसके लिए उन्होंने एक advance estimate किया है national income को जो prices है उनको हम estimate कर सके है तो 2011-12 और 2019-20 तो ये किया है national statical office ने जो national statical office है इसको हम पहले CSO के नाम से जानते थे यानि central statical office अब इसका नाम कर दिया है national statical office इसमें CSO और NSSO को भी merge किया है उसका एक नाम बताया है national statical office ये जो है जो इंडिया की जो employment rate है और जो national income है इनको ये fine करता है यानि उनकी report जारी करता है next question है why how much percent of the revenue sector of India will grow annually and expected to reach dollar 120 billion in 2020 यानि revenue sector of India में उसने कितना percent growth कर रहा है और जो 2020 में 120 billion dollar पर पहुंच जाएगा यानि ये expectation किया है तो कितना percent इसमें increase कर रहा है तो ये कर रहा है 51% यानि जो इंडिया का revenue sector है उसमें 51% की बड़ोतरी हो रही है जो 2020 में करीब 120 billion dollar पर पहुंचने की समभावना है तो ध्यान रखेगा 51% अगला question है what is the rank of Indian passport in the Hanley passport index to 2020 released by Hanley and Partners एक report जारी की Hanley and Partners ने जिसमें जो Hanley passport index 2020 में इंडिया के passport की rank क्या है तो इंडिया की passport की rank है 84 यानि जो एक Hanley and Partners एक company है जो Hanley passport index जारी करती है तो 2020 के लिए इंडिया के जो passport है इंडियन passport है उनकी ranking क्या है तो ये है 84 पहले number पर किसकी है पहले number पर है जापान तो ध्यान रखेगा इंडिया की rank है 84 और जापान की है first तो friends यही थे कुछ important banking evidence questions जनवरी 2020 के मुझे उमीद है कि यह video आपको बहुत पचंद आया होगा आप इस video को अपने दोस्तों के सेयर कर सकते हैं और हमने इस video का PDF लिंक आपको description में दिया है ये जो banking awareness है आपकी जो आने वाली जो banking exam है जैसे RBI, SBI और भी आपके आने वाले time में कुछ lined up exam होंगे तो उनके लिए ये बहुत most important questions है इन questions से आपके exam में आने की शंभावना है तो friends यही था आज का video मुझे उमीद है कि यह video आपको बहुत पचंद आया होगा आप इस video को अपने दोस्तों के साथ सेयर कर सकते हैं